नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
Lathi और तलवारबाजी सीख रही lady nurse. Ujjain के सरकारी hospital में हो रही training. MP में ऐसा पहला प्रोग्राम। Ujjain में लेडी नर्सों को Lathi चलाने और तलवारबाजी की training दी जा रही है। शहर के माधवनगर स्थित सरकारी अस्पताल में नर्सों को सेल्फ डिफेंस सिखाया जा रहा है। खुद मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने इस तरह की training के आदेश दिए हैं। training का पहला सेशन 16 फरवरी को अस्पताल परिसर में हुआ, जिसका वीडियो सामने आया है। training सेशन हर शुक्रवार को होगा। प्रदेश में इस तरह का यह पहला प्रोग्राम है। पहले सेशन में करीब 20 महिला स्टाफ ने Lathi चलाना सीखा। ट्रेनर मुस्कान सिसोदिया नर्सों को आत्मरक्षा के गुर सिखा रही हैं। आत्मरक्षा के लिए दिलाई जा रही training. अस्पताल प्रभारी डॉक्टर विक्रम रघुवंशी ने बताया कि महिला नर्स की बारी बारी से नाइट ड्यूटी रहती है। नर्स का मेडिकल चेकअप समेत ट्रीटमेंट के दौरान हर तरह से मरीजों और उनके परिजनों को सामना होता है। जिला अस्पताल में भी आए दिन मारपीट की घटनाएं होती रहती हैं। इसे ध्यान में रखते हुए आत्मरक्षा की training दी जा रही है। लेडी स्टाफ के बाद मेल स्टाफ नर्स को भी training दी जाएगी। करीब पाँच महीने में चालीस लोगों के स्टाफ को training दी जाएगी। शुरुआती Lathi चलाने से की गई है। अस्पताल प्रभारी ने बताया कि training के दौरान मरीजों को परेशानी न हो, इसलिए ड्यूटी पर होने के बाद स्टाफ को बुलाया जाएगा। उन्होंने बताया कि अभी lady nurse के अलावा लेडी डॉक्टर चाहें तो training ले सकते हैं। स्टाफ नर्स training को लेकर उत्साहित। training को लेकर नर्स और महिला स्टाफ उत्साहित है। माधवनगर अस्पताल की नर्स मनीषा साहू ने बताया कि नाइट ड्यूटी के दौरान अकेले रहते हैं, ऐसे में कोई लोग नशे में धुत होकर अस्पताल में पहुंचते हैं।
अब तक के लिए बस इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.
Shifting की टेंशन अब no tension. Shift go packers and movers है ना, जो आपके घर के पूरे सामान के साथ आपकी बाइक व कार को सुरक्षित एवं जिम्मेदारी के साथ आपके घर तक पहुंचाता है। तो अब देर किस बात की, आज ही संपर्क करें double eight two one triple zero seven one seven.